लैंप अपने चालू हो गए और काफ़ी बढ़िया उजाला दे रहे हैं दोनों ऊपर के भी, और उजाला का जिससे बढ़ जाएगा बढ़िया। पूरी कंप्लीट वायरिंग वगैरह वो करना अपने को, तो फिर वो आखिरी में करेंगे। अब इसको लगा के कंप्लीट कर लेते हैं। तो hello guys, welcome to my new blog. तो गाइस आज के ब्लॉग में मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस ये जो <coughs> बम्पर है गाइस, जिसमें अलग से इंस्टॉल नहीं आते हैं, अपने साइड की जो लाइटें रहती वो। तो गाइस इधर अपन आज इंस्टॉल करेंगे अलग से लाइटें, तो वो मैं आप लोगों को बताता हूँ आज कैसे इंस्टॉल होती है। तो फोग लैम्प बोलते हैं गाइस उनको। तो गाइस ये दो फोग लैम्प हैंगे और इसके अंदर गाइस एलईडी भी अपनी जो अलग से अपने इंस्टॉल करी है, ने निकाल लिए हैं दो। तो गाइस दोनों काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के हैंगे और एकदम हैवी क्वालिटी गाइस। और पीछे का ये पत्तियाँ लगी हुई आती है ऑलरेडी। और गाइस इसमें फोग लैम्प पहले से ही लगा हुआ आता है, इंस्टॉल आता है, इसके अंदर पहले से इंस्टॉल करके रखा हुआ रहता है। तो गाइस ये एक साइड का आएगा, तो उसके लिए गाइस अपने को पहले इसको कटवाना पड़ेगा पूरा। तो उसके लिए पहले अपने को इसको बम्पर को निकालना है, पूरा का बम्पर निकालते हैं और इसको करते हैं इंस्टॉल। तो मैं बताता हूँ आप लोगों को कैसे इंस्टॉल करना है। तो पहले बम्पर खोल लेते हैं। वैसे बम्पर अपना खुलना हो गया स्टार्ट। तो इसमें ज़्यादा स्क्रू नहीं आते, दो यहाँ लगे और यहाँ पर नहीं आता, और एक यहाँ लगा, और गाइस नीचे लगे हुए, तो वो नंबर प्लेट भी निकालना पड़ेगी। तो उसको निकालते पूरे बम्पर को पहले, फिर गाइस इसको काटना है, तो इसकी कटिंग करके फिर ये लगाना है फोग लैम्प को, तो लगाते हैं। अभी खोल के निकाल रहे हैं उसको, निकाल के फिर लगाते हैं। तो गाइस अभी अपन ने बम्पर निकाल लिया है पूरे नट वगैरह खोल के ये रखा हुआ है। तो गाइस आप इसमें अपने को ये भी निकालना है पत्तियाँ दोनों, ये दोनों पत्तियाँ निकालना है इसमें से, इधर की साइड नहीं इधर ही है। तो ये पत्ती निकाल के इनको काट के यहीं पे लग जाएगा, ये इन पे होगी। तो अब इसको पहले इसको निकाल लेते हैं। तो गाइस अपन ने ये फोग लैम्प की ग्रिल काट दी है, इधर इधर की पूरी, उधर की बाकी हैगी। और गाइस अभी ये वाला इंस्टॉल होगा, इधर ऐसे ही लग जाएगा गाइस ये, बस ज़्यादा कुछ नहीं करना इसमें, ये जगह से फिक्स हो जाएगा। तो उसके लिए गाइस ये ग्रिल है जो अलग से पॉइंट, ये पॉइंट अलग निकालना है, काटना है इनको, और उधर की भी काट लेते हैं। तो ये दोनों की कटिंग हो गई। और गाइस एक तरफ अपन ने अभी इंस्टॉल भी करने लग गए। तो गाइस इंस्टॉल करने के लिए गाइस इसकी अपने आप बैठक में बैठेगा, आप अगर उधर लगाओगे तो उधर बैठेगा नहीं ये वाला, ये इधर का है तो इधर ही लगेगा। और स्क्रू गाइस अपने पास हैंगे बहुत सारे, तो इसमें से स्क्रू गाइस कुछ नहीं करना, होल मिला के दो स्क्रू लगाना और हल्के से आपको टाइट करना है, फिर इसको आपको सीधा करना है, थोड़ा सा बैलेंस बना के फिर इसको लगाना है। तो मैं इंस्टॉल करके बताता हूँ आपको कैसा करना है। अभी थोड़े से स्क्रू अटका लें, हो गई। और गाइस इस प्रकार से दिखेगी ये। तो अब गाइस इसकी सेटिंग करना है थोड़ी सी। तो सेटिंग ही करना है गाइस इसकी। तो इसको बरोबर मिलाना है। जैसे इधर से थोड़ी सी एक बस इस हिसाब से इसको करना है और यहीं पे इसको कसे देना है। तो अब इसको यहीं पे नट कर देते हैं। तो गाइस एक तो अपनी लग गई है कंप्लीट। ये दो तरफ़, एक एक तरफ़ गाइस दो ही तरफ़ आते हैंगे और एक तरफ़ गाइस तीन तरफ़ आते हैं स्क्रू कसने की जगह। तो ये गाइस दो तरफ़ तो अपन ने लगा दिए हैं और एक तरफ़ गाइस अपन ने बोल्ट अलग से कस दिए हैं, जो ऐसे कसे हैं गाइस सामने से भी दिखेंगे नहीं। तो इस तरीके से अपने को भी थोड़ा सा करना है, आपको भी थोड़ा सा लगाना पड़ेगा थोड़ा सा दिमाग वगैरह। तो ये कसा गया, इससे बिल्कुल करेक्ट होगा गाइस, ये थोड़े से भी नहीं लेंगे, जो भी है कंप्लीट हो गए। और सामने से भी गाइस पूरे हो गए हैं कंप्लीट एकदम बढ़िया ग्रिल इस तरीके से। अब इसमें आपको कुछ भी नहीं दिख रहा होगा। अब उधर का लगाते हैं गाइस, वो रखा हुआ है, दोनों इंस्टॉल हो गए, इधर का भी हो गया, इधर का भी। अभी मैं आपको इसको लुक दिखाता हूँ कितना बढ़िया लग रहा है। तो देखो भाई इस तरीके से लग रहा है, काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं गाइस। देखो दोनों एकदम सेंटर में लगे, ये वाला भी और ये वाला भी, अभी दोनों हो गए कंप्लीट। अब इनके अपनी जो गाइस जो अंदर की जो लाइट है गाइस ये वाली, ये अपने पास एलईडी भी रखी हुई है, तो वाली भी अपन लगाएँगे। पहले इनको ही लगा के लगा देते हैं इस पर बम्पर को। तो सबसे पहले गाइस इसमें वायरिंग करना, तो वायरिंग के लिए गाइस वायरिंग बताता हूँ मैं आपको। ये वाला माइनस है और ये वाला प्लस है, इसमें भी ऐसा ही है, ये वाला माइनस है और ये वाला प्लस है। तो गाइस पहले इनमें ही वायरिंग करना अपने को। तो वायरिंग तो गाइस ये वायरिंग अपन ने बना के रखी है तैयार, दोनों ब्लैक वायर है। अपन इसमें कॉम्बिनेशन भी कर सकते हैं वायरों का अलग, रेड ब्लू येलो ग्रीन जैसा चाहिए। और गाइस ये दो फीट का वायर है अपने पास में, तो ये दो फीट के वायर में गाइस अपने को एक प्लस में और एक माइनस में जोड़ना है। तो अभी उधर जोड़ रहा है, ऐसे जोड़ना है इसमें भी। तो और गाइस जो माइनस है गाइस उसमें टेप नहीं लगाना, जो प्लस वाला है गाइस उसके मुंह पे यहाँ पर लगाकर यहाँ पर टेप लगाना और एक उधर टेप लगाना। तो प्लस प्लस के इसमें टेप भी लगाना अपने को। तो गाइस एक तरफ की वायरिंग हो गई है और गाइस यहाँ कपलर लगाया हुआ अपन ने, माइनस में तो गाइस अपन ने वायरिंग डायरेक्ट जोड़ दी और प्लस में गाइस अपन ने कपलर लगाया और इधर भी गाइस कपलर लग रहा है बढ़िया। ये कोई हॉर्न में जो कपलर लगता है ना गाइस उस तरीके का आएगा ये, तो इस तरीके से लगता है। तो अभी इसमें लगा देंगे वगैरह भी कर दिया अपन ने कंप्लीट। और साइड से निकाल ली गाइस वायरिंग पूरी कंप्लीट निकाल ली और ये मेन वायर निकाल दिया। तो यहीं से गाइस इधर की साइड से डायरेक्ट अपन पीछे ले जाएंगे और बैटरी से अटैच करके एक वायरिंग बनाएंगे। तो वायर भी अपन ने लगा दी है, ये मेन में ये रही और इधर से गई है पीछे स्टीयरिंग के वहाँ पे।
ये रही, ये दो वायर है, एक मैंने और एक जो डायरेक्ट रहेगी, प्लस माइनस दोनों इसमें। तो इधर हो गया ये काम। अब यहाँ से गाइस ये वायर एक इधर आ गई है। अब पहले गाइस इसको अपन को चेक करना है, डायरेक्ट बैटरी से लगा के चेक कर लेते हैं। तो गाइस फोक लैम्प दोनों चालू हो गई है, दोनों फोक लैम्प लग गई है अपनी और चालू भी हो गई गाइस, दोनों को चालू करके देख लिए। अब गाइस इसमें इंस्टॉल कर देते हैं, सीधे लगा देते हैं इसको। तो इसकी फिटिंग कर देते हैं पूरी कंप्लीट, वायरिंग वगैरह वो करना अपने को, तो फिर वो आखिरी में करेंगे। अब इसको लगा के कंप्लीट कर लेते हैं। फिर अपना बम्पर लग गया और फोग लैम्प भी गया फिक्स आ गए एकदम बढ़िया, व्यवस्थित आ गए हैं दोनों तरफ के, इधर का भी और इधर का भी गाइस, दोनों एकदम बढ़िया लुक में आ गए। और अब गाइस बढ़िया लग रही है गाड़ी। अब गाइस जिस दिन अपन बम्पर कलर करवाएंगे गाइस उस दिन पूरा कलर करवाएंगे, लेकिन जब गाइस जो ये अपनी ग्रिल है वो ग्रिल अपन पूरी छोड़ के करवाएंगे, तो क्या ये थोड़ा अलग लगेगा। और ये वाली ग्रिल भी अपन पूरी छोड़ेंगे, ये वाली ब्लैक वाली और ये वाली ग्रिल, तो इससे काफ़ी बढ़िया लगेगा, क्योंकि दोनों फोग लैम्प छोड़ के और अपन ये वाली ग्रिल छोड़ेंगे, इस वाली ये वाली, तो बढ़िया लगेगा ये बम्पर। तो अभी बम्पर वगैरह लग रहा है, वायरिंग तो मैंने कर दी है। ये गाइस एक मेन में लगा दिया और अर्थिंग लगा दिया। तो मेन गाइस अपने को यहीं से लेना और अर्थिंग गाइस ये जो बैटरी से बॉडी में करंट आ रही है, ये वाला, ये वाला बॉडी में से अपने को लेना है, तो ये ले लिया अपन ने और एक अंदर से कर दिया कनेक्शन। तो ये हो गई है। अभी मैं इसको बम्पर पूरा कंप्लीट होने पर आपको पूरा लगा के बताता हूँ। लैंप आपने चालू हो गए और काफ़ी बढ़िया उजाला दे रहे हैं दोनों ऊपर के भी, और उजाला का जिससे बढ़ जाएगा बढ़िया। तो भाई इस तरीके से इसको लगाना चाहिए। और इसमें थोड़ी बहुत चीज़ें मेन है जो आप इसको लगाओगे जब आपको पता चल जाएगी, तो वैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। और गाइस ये अपनी जो ग्रिल है ये गाइस अपनी हैगी साढ़े चार सौ रुपये की गाइस दोनों ग्रिल हैगी। और गाइस और भी मॉडिफिकेशन करा हुआ है, जैसे ये अपने साइड में अलग से लगे हुए इसमें, और अभी और भी काम बाकी है तो वो अपन आगे वाले ब्लॉग में आप लोगों को जानकारी देता रहूँगा। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आप कर लीजिए सब्सक्राइब, और फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, एक नई दिन की शुरुआत के साथ में। तो और भी सामान रखा हुआ गाइस, वो भी आप लोगों को ब्लॉग मिलता रहेगा। तो आई होप कि आप लोगों को ब्लॉग अच्छा लगेगा। तो ब्लॉग अच्छा लगे तो ब्लॉग को कर दीजिए लाइक।